हेलो दोस्तों, मैं अंकित आप सभी का स्वागत करता हूं मेरी YouTube channel puran katha tv पर। आज हम सुनेंगे mahabharat की कहानी, yudhishthira और यक्ष का संवाद। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं।
पांडव द्रौपदी सहित वन में पर्णकुटी बनाकर रहने लगे। वे कुछ दिनों तक काम्यकवन में रहने के पश्चात द्वैतवन में चले गए। वहां एक बार जब पांचों भाई भ्रमण कर रहे थे तो उन्हें प्यास सताने लगी। युधिष्ठिर ने नकुल को आज्ञा दी, हे नकुल, तुम जल ढूंढ कर ले आओ। नकुल जल की तलाश में एक जलाशय के पास चले आए, किंतु जैसे ही जल लेने के लिए उद्यत हुए, सरोवर किनारे वृक्ष पर बैठा एक बगुला बोला, हे नकुल, यदि तुम मेरे प्रश्नों के उत्तर दिए बिना इस सरोवर का जल पियोगे तो तुम्हारी मृत्यु हो जाएगी। नकुल ने उस बगुले की ओर तनिक भी ध्यान नहीं दिया और सरोवर से जल लेकर पी लिया। जल पीते ही वे भूमि पर गिर पड़े। नकुल के आने में विलंब होते देख युधिष्ठिर ने क्रम से अन्य तीनों भाइयों सहदेव, अर्जुन तथा भीम को भेजा और उन सभी का भी नकुल जैसा ही हाल हुआ। अंततः युधिष्ठिर स्वयं जलाशय के पास पहुंचे। उन्होंने देखा कि वहां पर उनके सभी भाई मृतावस्था में पड़े हुए हैं। वे अभी इस दृश्य को देखकर आश्चर्यचकित ही थे कि वृक्ष पर बैठे बगुले का स्वर उन्हें सुनाई दिया, हे युधिष्ठिर, मैं यक्ष हूँ। मैंने तुम्हारे भाइयों से कहा था कि मेरे प्रश्नों का उत्तर देने के पश्चात ही जल लेना, किंतु वे न माने और उनका यह परिणाम हुआ। अब तुम भी यदि मेरे प्रश्नों का उत्तर दिए बिना जल ग्रहण करने का प्रयत्न करोगे तो तुम्हारा भी यही हाल होगा। बगुला रूपी यक्ष की बात सुनकर युधिष्ठिर बोले, हे यक्ष, मैं आपके अधिकार की वस्तु को कदापि नहीं लेना चाहता। आप अब अपना प्रश्न पूछिए। यक्ष प्रश्न, भूमि से भारी चीज क्या है? युधिष्ठिर उत्तर है, संतान को कोख में धरने वाली मां भूमि से भी भारी होती है। यक्ष प्रश्न, आकाश से भी ऊंचा कौन है? युधिष्ठिर उत्तर है, पिता। यक्ष प्रश्न, हवा से भी तेज चलने वाला कौन है? युधिष्ठिर उत्तर है, मन। यक्ष प्रश्न, घास से भी तुच्छ चीज क्या है? युधिष्ठिर उत्तर है, चिंता। यक्ष प्रश्न, विदेश जाने वाले का साथी कौन होता है? युधिष्ठिर उत्तर है, विद्या। यक्ष प्रश्न, घर में रहने वाले का साथी कौन होता है? युधिष्ठिर उत्तर है, पत्नी। यक्ष प्रश्न, मरणासन्न वृद्ध का मित्र कौन होता है? युधिष्ठिर उत्तर है, दान, क्योंकि वही मृत्यु के बाद अकेले चलने वाले जीव के साथ साथ चलता है।
यक्ष प्रश्न, बर्तनों में सबसे बड़ा कौन सा है? युधिष्ठिर उत्तर है, भूमि ही सबसे बड़ा बर्तन है जिसमें सब कुछ समा सकता है। यक्ष प्रश्न, सुख क्या है? युधिष्ठिर उत्तर है, सुख वह चीज है जो शील और सच्चरित्रता पर आधारित है। यक्ष प्रश्न, किसके छूट जाने पर मनुष्य सर्वप्रिय बनता है? युधिष्ठिर युधिष्ठिर उत्तर है, अहम भाव के छूट जाने पर मनुष्य सर्वप्रिय बनता है। यक्ष प्रश्न, किस चीज के खो जाने पर दुख होता है? युधिष्ठिर उत्तर है, क्रोध। यक्ष प्रश्न, किस चीज को गंवाकर मनुष्य धनी बनता है? युधिष्ठिर उत्तर है, लालच को खोकर। यक्ष प्रश्न, बुद्धिमान कौन है? युधिष्ठिर उत्तर, जिसके पास विवेक है। यक्ष प्रश्न, चोर कौन है? युधिष्ठिर उत्तर, इंद्रियों के आकर्षण, जो इंद्रियों को हर लेते हैं चोर हैं। यक्ष प्रश्न, नरक क्या है? युधिष्ठिर उत्तर, इंद्रियों की दासता नरक है। यक्ष प्रश्न, जागते हुए भी कौन सोया हुआ है? युधिष्ठिर उत्तर, जो आत्मा को नहीं जानता वह जागते हुए भी सोया है। यक्ष प्रश्न, कमल के पत्ते में पड़े जल की तरह अस्थायी क्या है? युधिष्ठिर उत्तर, यौवन, धन और जीवन। यक्ष प्रश्न, दुर्भाग्य का कारण क्या है? युधिष्ठिर उत्तर, मद और अहंकार। यक्ष प्रश्न, सौभाग्य का कारण क्या है? युधिष्ठिर उत्तर, सत्संग और सबके प्रति मैत्री भाव। यक्ष प्रश्न, सारे दुखों का नाश कौन कर सकता है? युधिष्ठिर उत्तर, जो सब छोड़ने को तैयार हो। यक्ष प्रश्न, मृत्यु पर्यंत यातना कौन देता है? युधिष्ठिर उत्तर, गुप्त रूप से किया गया अपराध। यक्ष प्रश्न, दिन रात किस बात का विचार करना चाहिए? युधिष्ठिर उत्तर, सांसारिक सुखों की क्षणभंगुरता का। यक्ष प्रश्न, संसार को कौन जीतता है? युधिष्ठिर उत्तर, जिसमें सत्य और श्रद्धा है। यक्ष प्रश्न, भय से मुक्ति कैसे संभव है? युधिष्ठिर उत्तर, वैराग्य से। यक्ष प्रश्न, मुक्त कौन है? युधिष्ठिर उत्तर, जो अज्ञान से परे हैं। यक्ष प्रश्न, अज्ञान क्या है? युधिष्ठिर उत्तर, आत्मज्ञान का अभाव अज्ञान है। यक्ष प्रश्न, दुखों से मुक्त कौन है? युधिष्ठिर उत्तर, जो कभी क्रोध नहीं करता। यक्ष प्रश्न, वह क्या है जो अस्तित्व में है और नहीं भी? युधिष्ठिर उत्तर, माया। यक्ष प्रश्न, माया क्या है? युधिष्ठिर उत्तर, नाम और रूपधारी नाशवान जगत। यक्ष प्रश्न, परम सत्य क्या है?
युधिष्ठिर उत्तर, ब्रह्मा। यक्ष प्रश्न, सूर्य किसकी आज्ञा से उदय होता है? युधिष्ठिर उत्तर है, परमात्मा यानी ब्रह्मा की आज्ञा से। यक्ष प्रश्न, मनुष्य का साथ कौन देता है? युधिष्ठिर उत्तर है, धैर्य ही मनुष्य का साथी होता है। इस प्रकार यक्ष ने युधिष्ठिर से और भी अनेक प्रश्न किए और युधिष्ठिर ने उस सभी प्रश्नों के उचित उत्तर दिए। इससे प्रसन्न होकर यक्ष बोले, हे युधिष्ठिर, तुम धर्म के सभी मर्मों के ज्ञाता हो। मैं तुम्हारे उत्तरों से संतुष्ट हूँ। आथ मैं तुम्हारे एक भाई को जीवनदान देता हूँ। बोलो, तुम्हारे किस भाई को मैं जीवित करूं? युधिष्ठिर ने कहा, आप नकुल को जीवित कर दीजिए। इस पर यक्ष बोले, युधिष्ठिर, तुमने महाबली भीम या त्रिलोक विजयी अर्जुन का जीवनदान न मांगकर नकुल को ही जीवित करने के लिए क्यों कहा? युधिष्ठिर ने यक्ष के इस प्रश्न का उत्तर इस प्रकार दिया, हे यक्ष, धर्मात्मा पांडु की दो रानियां थीं, कुंती और माद्री। मेरी भीम और अर्जुन की माता कुंती थीं तथा नकुल और सहदेव की माद्री। इसलिए जहां माता कुंती का एक पुत्र मैं जीवित हूं, वहीं माता माद्री के भी एक पुत्र नकुल को ही जीवित रहना चाहिए। इसीलिए मैंने नकुल का जीवनदान मांगा है। युधिष्ठिर के वचन सुनकर यक्ष ने प्रसन्न होते हुए कहा, हे वत्स, मैं तुम्हारे विचारों से अत्यंत ही प्रसन्न हुआ हूँ, इसलिए मैं तुम्हारे सभी भाइयों को जीवित करता हूँ। वास्तव में मैं तुम्हारा पिता धर्म हूँ और तुम्हारी परीक्षा लेने के लिए यहाँ आया था। धर्म के इतना कहते ही सब पांडव ऐसे उठ खड़े हुए जैसे कि गहरी नींद से जागे हों। युधिष्ठिर ने अपने पिता धर्म के चरण स्पर्श कर उनका आशीर्वाद लिया। फिर धर्म ने कहा, वत्स, मैं तुमसे बहुत प्रसन्न हूँ, इसलिए तुम मुझसे अपनी इच्छानुसार वर मांग लो। युधिष्ठिर बोले, हे तात, हमारा बारह वर्षों का वनवास पूर्ण हो रहा है और अब हम एक वर्ष के अज्ञातवास में जाने वाले हैं। आथ आप यह वर दीजिए कि उस अज्ञातवास में कोई भी हमें न पहचान सके। साथ ही मुझे यह वर दीजिए कि मेरी वृत्ति सदा आप अर्थात धर्म में ही लगी रहे। धर्म युधिष्ठिर को उनके मांगे हुए दोनों वर देकर वहां से अंतर्ध्यान हो गए। तो ये था आज का वीडियो। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।